का शिफ्ट देने की एक आप्शन देने की भी कोशिश होनी चाहिए बेटर टाउन प्लानिंग और बाकी चीजों पर भी फोकस किया जाना चाहिए और चलिए जैसा हमने आपसे वादा किया था एक और विशे पर हम चर्चा करेंगे और वो विशे है रिवर टूरिजम के में हमारी नई उडान का नौर्थ इंडिया की लाइफ लाइन कहीं जाने वाली गंगा नदी पर फाइव स्टार जैसे आलिशान क्रूस की शुरुवात हो गए पीम नरेंद्र मोदी ने वारांसी को वैसे तो दो सौगाते दी हैं पहली सौगात जैसा हमने आपको बताया गंगा विलास क्रूस और दूसरी एफाइ स्टार टेंट सिटी की गंगा विलास क्रूस दुनिया की सबसे लंबी रिवर क्रूस यात्रा पर रवाना हो जुका है इस दौरान ये बतीस सौ किलो मीटर का सफर के तै करेगा वारांसी से असम के डिब्रूग गर तक चाहेगा ये रिपोर्ट ज़रा देखे इस विशे पर खास रचा के लिए हमारे साथ जुड़ चुके हैं एक बहुत ही विशेश मेहमान लोकेंद्र सैनी साहब CEO Ease My Trip से लो किस तरह से देख रही है समय कम है तो मैं बहुत ही स्प्रेस्पिक सवाल आप तक लेकर आऊंगा लेकिन पहली प्रतिकरिया आपकी कितना उतसा आपकी इंडस्ट्री में इसे लिए इंडस्ट्री में बहुत बड़ा उत्सा है इससे क्रूज एक ऐसी चीज है जो काफी एक्साइटिंग रही है ओलिडे पे जाने वाले लोगों के लिए अभी तक हमने इसको अच्छी तरह से एक्स्प्लोर नहीं किया था जादा हमने इसके अराउंड अभी तक पैकेजिज नहीं बनाये थे और ना ही इस तरह कि हमारा इंफ्रसेक्चर था कि जहां लोगों के पास काफी क्रूज चूज करने के आप्शन हो लेकिन गंगा विलास क्रूज के आने से ये एक बहुत ही अच्छा स्टेप है जिससे हमें और प्रमोशन मिलेगा ट्रैवल और टूरिजम में और यात्रियों को काफी अलग-अलग तरह के ट्रैवल हॉलिडे करने के आप्शन भी प्राप्त होंगे जैसे ही बात आती है क्रूज के सफर की और भारत में बार-बार बाना जाता है कि ये किफायती नहीं है इस क्रूज की जो प्राइजिंग है उससे भी आप गुसरे होंगे कैसे ये स्लोडाउन होगा कैसे कूल डाउन होगा क्या चीज़ें करने के आवशकता है तो जैसे कि मैंने बताया कि अभी शुरुवात में जो भी चीज पहली बार आती है वो थोड़ी सी तो महंगी होती है अगर हम याद करें कि पहली बार जब फोन्स आये थे तो उनकी भी प्राइस बहुत जादा थी लैप्टॉप्स भी बहुत महंगे थे और प्लेंस भी एक टाइम पर काफी महंगे हुआ करते थे तो ये शुरुवात है अभी हमें थोड़ा सा वक देने की ज़रुत है जैसे जैसे लोगों को लोग इसमें यात्रा करना शुरू करेंगे और और क्रूज इसकी रिक्वाइर्मेंट आने लगेगी तो वो प्राइस भी नीचे आ जाएगी क्योंकि जहां तक आप देखेंगे अगर आप विदेशों में अगर आपने यात्रा की है तो क्रूज बहुत महंगे नहीं होते हैं अगर आप उन्हें कंपेर करें होटल स्टे और जो ग्राउंड में आप गाड़ी लेंगे गुमने के लिए उन सब को अगर मिलाएंगे तो कुल मिलागे क्रूज थोड़ा सा ही उससे 10-20% उपर चार्ज करते हैं आपसे पेस डाउन होने के आशनका है बिल्कुल बिल्कुल और अगर हम भारत में क्रूज बिजनस को देखें तो किस तरह का रिस्पॉंस मिला है हाल फिलहाल हम कुविड वाले हिसे को अगर निकाल भी दें हमने देखा कि बड़ा उत्सा था शुरुवात में क्या इस तरह की पहल से उत्सा में और तेजी आई है या अभी भी इसके लिए अवेरनेज जो है वो थोड़ी कम है रिग्लर ट्रेवलर्स में देखिए हमारे इसमाई ट्रिप पे तो हमने क्रूज की बुकिंग हमेशा बढ़ते हुए ही देखी है जैसा कि आपने कहा कि कोविड का पीरिड अकर हम निकाल दे तो इस साल भी हमारी क्रूज की बुकिंग पिछले साल के मुकाबले तीन गुना हो चुकी है लेकिन साथ ही मैं आपको एक बात और भी बताना चाहूंगा कि जादा तर क्रूज की बारे में लोगों को तभी याद आता है जब वो विदेशी आत्रा कर रहे होते हैं और उसकी एक वज़े है बिलकुल जैसा आपने सही बोला कि अवेरनेस की और क्रूज की कमी होना भी है क्योंकि बहुत लिमिटेड नंबर अफ क्रूज अभी हैं हमारे पास कुछ एक दो क्रूज कम्पनीज हैं जो गोवा से पॉंडिचेरी या मिट सी बगरा करते हैं कुछ क्रूज कम्पनीज लेकिन जैसा कि इंडिया अब एक काफी फास्ट ग्रोइंग ट्रैवल कंट्री बनता जा रहा है काफी लोग यहां से यात्रा करते हैं तो क्रूज ओवरॉल तो काफी ज़्यादा सेल होते हैं इंडिया से लेकिन अभी तक ज़्यादा तर वो इंटरनाशनल के लिए ही हो रहे हैं तो इंडिया के लिए थोड़ा सा हमें प्रमोट पुश और क्रूज इसको बढ़ाने के आवशक्ता है समय कम है आखरी संसेशनशेप में आपसे एक आंसर चाहेंगे कि किस तरह की यात्राओं पर फोकस जादा है लंबी दूरी की क्रूज यात्राओं का या अभी भी जो है वो शॉर्ट डिस्टेंस जो है और बहुत ही हाइलाइट वाली जो जगए हैं वहाँ जाना लोग पसंद कर रहे हैं देखिए इसको हमें डिवाइड करना होगा रिवर क्रूज और ओशन क्रूज में जब आप ओशन क्रूज की बात करते हैं तो ये यात्राओं काफी बड़ी होती है लेकिन क्योंकि इंडिया एक बहुत ही बड़ा देश है और बहुत सी नदिया हमारे देश के अंदर से होके निकलती है तो मुझे ऐसा लगता है कि अगर हमने खोड़ा सा और प्रमोट किया और थोड़ा सा इस पर फोकस किया तो बहुत सारी चोटी डूरेशन की रिवर यात्राओं हो सकती है एक दिन की भी हो सकती है जिसमें आप सुबह जाके शाम को आ सकते है कास्ट के मामले में भी हो काफी कम होंगी लेकिन अभी क्योंकि जादातर ओशन क्रूज ही फेमस है तो यात्राइं थोड़ी लंबी ही होती है चार-पांस दिन से लेके दस दिन तब की बिल्कुल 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 बहुत बार शुक्रिया लोकेन जी जुड़ने के लिए और इस विशे के अलग अलग पहलों पर बाचीत करने के लिए उमीद यही करेंगे कि ये जो एक शांदार शुरुवाद हुई है एक बड़ी शुरुवाद हुई है ये एक बड़े रिजल्म के रूप में आए और जो कुरूज बिजनस है जो कुरूज की सवारी है उसे लेकर जो आम यात्वी है उनमें एक तरखा उत्सा बना रहे है और बिजनस लगातार बड़ी रहा है जैसा कि आप बता रहें फिलहाल इस सखास चर्चा में इतना ही दीजे इजाज़त और आप देखते रहें एटी नाव सुदेश नमस्का